बस्तर में सुकमा जिले के रेगड़गटा में एनीमिया के वजह से हुई ग्रामीणों की मौत के बाद प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री ने भी बस्तर में 80% लोगों के एनीमिक होने की बात कही है। इसके बाद से एनीमिया निवारण को लेकर सवाल उठने लगे हैं। दरअसल बस्तर में स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे और महिलाएं लंबे समय से एनीमिया के शिकार हो रहे हैं, लेकिन अगर विभाग के कामकाज की बात की जाए तो इस मामले में बस्तर जिले में ही सिर्फ 442 महिलाओं को एनीमिक बताया गया है। ये ताजा रिकॉर्ड है जो बताते हैं कि इस मामले में गंभीरता नहीं बरती जा रही है। वहीं आपको बता दें कि सुकमा जिले में एनीमिया से एक के बाद एक 20 लोगों की मौत के मामले के बाद अब एनीमिक महिलाओं की हालत को लेकर फिर से चर्चा शुरू हो गई है। बस्तर में सबसे ज्यादा एनीमिया से पीड़ित महिलाएं हैं, लेकिन इनके स्वास्थ्य को लेकर कारगर तरीके से काम नहीं हो रहा है। इसकी वजह से पैदा होने वाले बच्चे भी एनीमिया और दूसरी बीमारी के शिकार बने रहते हैं।
एनीमिया असली में यह है कि हीमोग्लोबिन की कमी को एनीमिया बोलते हैं। खून में हीमोग्लोबिन रहना बहुत ज़रूरी है। एक नॉर्मल हीमोग्लोबिन जो है 11 ग्राम से ऊपर रहना चाहिए। 11 ग्राम से अगर कम हो गया तो उसको हम एनीमिया बोलते हैं। जनरली बस्तर में जो न्यूट्रिशन की स्थिति है वो बहुत ही उतना अच्छा नहीं है। लोग बाग न्यूट्रिशन के प्रति अवेयर नहीं है। यहाँ की महिलाओं में खासतौर से जो महिला है उसमें 40% एनीमिक पेशेंट है।